हेलो दोस्तों, नमस्कार। हाजिर हो चुके हैं देश, राज्य, आपके गांव, आपके शहर एवं मोदी सरकार की ओर से निकल कर आने वाली पंद्रह बड़ी अपडेट्स लेकर। सभी बड़ी खबरें आपके काम की एवं फायदे की रहेंगी। दोस्तों गुजारिश है, इसीलिए वीडियो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको रोजाना की मुख्य समाचार Today Breaking News की संपूर्ण जानकारियां सबसे पहले मिलें। तो दरअसल आज की सबसे पहली बड़ी खबर, रसोई गैस सिलेंडर और सीएनजी gas हुई इतने रुपए तक सस्ती, ग्राहकों को मिली बड़ी राहत। तो कितने रुपए तक आखिरकार gas की कीमतों में कटौती हुई है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। साथ ही देश में आने वाली है कोरोना की चौथी लहर, बाकी है महज बीस दिन, हो जाए सावधान। आपको बता दें कोरोना के मामले फिर से देश में बढ़ रहे हैं। इसको लेकर वैज्ञानिकों और जानकारों के मुताबिक आने वाले बीस दिनों में कोरोना की चौथी लहर आने वाली है। तो कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर चौथी लहर की संभावना जताई जा रही है आने की, इस वीडियो में पूरी खबर बताई गई है। वहीं पैन कार्ड और आधार कार्ड नहीं करवाए हैं आपने लिंक, तो अब होने वाला है बड़ा नुकसान, सरकार ने दी है जानकारी। आप भी अगर उनमें से एक हैं जिन्होंने अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करवाया है, तो आखिरकार ऐसा कौन सा नुकसान आपको उठाना पड़ेगा अभी बताएंगे। वहीं सस्ता हो गया सरसों का तेल और रिफाइंड तेल, साथ ही दाल चावल खरीदने में अब आपके छूटने वाले हैं पसीने। जहां एक तरफ रिफाइंड ऑयल और सरसों का तेल सस्ता हो चुका है, तो वहीं दूसरी ओर दाल चावल की कीमतों में बढ़ोतरी हो चुकी है। तो ताज़ा मार्केट रेट इस वीडियो में बताएंगे आखिरकार कौन-कौन सी चीज़ें सस्ती, कौन सी चीज़ें महंगी हुई हैं। इसके अलावा अगर आपकी भी है उम्र चालीस से कम, तो फटाफट से इस योजना में करवाएं आवेदन। प्रति माह मिल रहे हैं पाँच हज़ार रुपये। तो आखिरकार किस प्रकार से ये पाँच हज़ार रुपये लेने हैं, सरकार द्वारा चलाई जा रही है खास योजना का फायदा आप भी ले सकते हैं। कैसे इस योजना में आवेदन करवाना है और पाँच हज़ार हर महीने कैसे मिलेंगे, जानने के लिए अंतिम तक बने रहिए। इसके अलावा फ्री राशन मिलने पर गहराता जा रहा संकट, मई महीने से अब नहीं मिलेगा मुफ्त गेहूं और चावल। आपको बता दें एक बड़ी खबर आई है, आप भी राशन कार्ड धारक हैं तो फ्री में मिलने वाला राशन आने वाले दो से तीन महीनों में बंद हो जाएगा। आखिर क्या ऐसा कारण है, किस वजह से मुफ्त चावल और गेहूं मिलना बंद हो सकता है? आप भी राशन कार्ड धारक हैं तो जरूर जान लीजिएगा पूरी खबर। इसके अलावा शराब के शौकीनों को लगेगा बड़ा झटका, फिर महंगी होने जा रही है शराब, सरकार बढ़ाने वाली है रेट। तो आपके लिए एक बड़ी खबर आई है सरकार की तरफ से, आखिरकार शराब की कीमतों में कितने रुपए तक बढ़ोतरी करने का फैसला किया गया है। अंग्रेजी शराब, देसी शराब और बियर की बोतलें भी महंगी होने वाली हैं। साथ ही मोदी सरकार ने बदल दिए नियम, अब पति और पत्नी दोनों को मिलेंगे सालाना छह हजार रुपए। जान लीजिए कैसे। आप भी मोदी सरकार की द्वारा चलाई जा रही पीएम किसान योजना का फायदा ले रहे हैं, लेकिन अभी केवल घर में एक लोग को ही मिलता है, तो अब खुश हो जाएं, आपको सरकार छह हजार रुपये पति और पत्नी दोनों को देने वाली है। तो आखिरकार किस नियम के तहत आप भी यह फायदा ले सकते हैं, अंतिम तक बने रहिएगा, पूरी खबर बताएंगे।
साथ ही महिलाओं, बेटियों एवं युवकों के लिए निकली बम्पर भर्तियां, तुरंत करवाएं आवेदन। तिरपन हजार पदों पर सरकार कर रही है भर्ती। आपको बता दें बम्पर भर्तियां होने जा रही हैं। अगर आप भी आठवीं, दसवीं या फिर बारहवीं पास हैं तो तिरपन हजार बम्पर पदों पर सरकार भर्तियां करने वाली है। वहीं मौसम विभाग आईएमडी का फिर से वेदर अपडेट, इन ग्यारह राज्यों में होने वाली है भारी बारिश, आंधी तूफान को लेकर भी जारी हुआ अलर्ट। तो आप भी अपने राज्य, अपने गांव, अपने शहर के मौसम के हाल जानना चाहते हैं तो देश भर के मौसम के अलग-अलग राज्यों के मौसम विभाग की तरफ से वेदर अपडेट आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में आपको बता, बताए जाएंगे। अंतिम तक बने रहकर पूरी खबर जान लीजिए। इसके अलावा नेक्स्ट बड़ी अपडेट, व्हाट्सएप चलाने वालों को लगेगा बड़ा झटका, कंपनी करने जा रही है इन लोगों का व्हाट्सएप अकाउंट बंद। जान लें कहीं आप भी तो नहीं कर रहे हैं यह गलती। व्हाट्सएप की ओर से एक बड़ा झटका दिया गया है। आखिरकार किन किन लोगों का व्हाट्सएप अकाउंट बंद हो रहा है, कौन सी गलती आपको भी करने से बचना है, हर एक खबर की जानकारी इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। आपके फायदे, आपके काम की सभी खबरें रहेंगी, इसीलिए वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो दरअसल आज आपके लिए सबसे पहली बड़ी खबर, देश भर में बिक रही हैं नकली दवाइयाँ, खाने वाले मरीज हो जाएं सावधान। दरअसल दोस्तों सावधान करने वाली खबर आ रही है, दिल्ली एनसीआर में निर्मित कैंसर की नकली दवाइयां पूरे देश में धड़ल्ले से बेची जा रही हैं। आप भी अगर दवाइयों का सेवन, खासकर गंभीर बीमारियों की दवाइयों का सेवन कर रहे हैं तो सतर्क हो जाएं। दिल्ली में बनाई जा रही एनसीआर में कैंसर की जो नकली दवाइयां हैं पूरे देश में बेची जा रही हैं धड़ल्ले से, और इसको लेकर दिल्ली पुलिस ने एक बड़ा खुलासा भी किया है। तो कैंसर की नकली दवाइयों का जखीरा सरकार और साथ ही यहाँ का पुलिस प्रशासन ने पकड़ा है और एक गैंग का भी भंडाफोड़ हुआ है जो कि देश भर के अलग-अलग जगहों पर बेचता था। डॉक्टर और इंजीनियर भी खबर आ रही है कि इस पूरे गोरख धंधे में शामिल थे। इसके अलावा लाडली लक्ष्मी बहना योजना के तहत सरकार दे रही हर महीने एक हज़ार रुपये, आवेदन करवाने का है अंतिम मौका। आपके भी घर में महिलाएं हैं तो सरकार की तरफ से आपके लिए आर्थिक मदद का ऐलान कर दिया गया है। एक हज़ार रुपये प्रति माह मतलब सालाना बारह हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। मध्य प्रदेश की सरकार की तरफ से लाडली बहना योजना के तहत ये फायदा दिया जा रहा है। आप भी अगर महिला हैं, बेटी हैं, बहन हैं तो सरकार मध्य प्रदेश की आपको 25 मार्च से इस योजना की शुरुआत कर चुकी है। तुरंत आवेदन करवा लें, कुछ ही दिनों के भीतर आपको ये पैसे मिल जाएंगे। इसके साथ अगली बड़ी अपडेट, शराब के शौकीनों को लगा बड़ा झटका। अब शराब खरीदने के लिए ज़्यादा जेब करने की पड़ेगी ढीली। दरअसल राजस्थान से बड़ी खबर आई है, राजस्थान वासियों के शौकीनों को, शराब के शौकीनों को बड़ा झटका लगेगा। सरकार की कीम, सरकार की तरफ से शराब की कीमतों में बढ़ोतरी करने का फैसला ले लिया गया है। आपको बता दें, राजस्थान में अंग्रेजी शराब बियर अब और महंगी होने वाली है। बोतल जो होती है शराब की पाँच से लेकर साठ रुपये तक महंगी हो जाएगी। इसके अलावा बियर पंद्रह रुपये तक महंगी होने वाली है, जिसकी वजह से अब आपको शराब खरीदना और भी ज़्यादा महंगा पड़ेगा।
वहीं अगली बड़ी अपडेट, मोदी सरकार ने बदल दिए नियम, अब पीएम किसान योजना का पति और पत्नी दोनों को मिलेगा फायदा, हर साल मिल सकेंगे छः हज़ार रुपये। सरकार की तरफ से पीएम किसान योजना को लेकर जानकारी दी गई है कि यहाँ पर सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है एक मैसेज जिसमें बताया जा रहा है कि अब सरकार घर में दो लोगों को छः हज़ार रुपये दे रही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केंद्र सरकार की तरफ से बताया गया है कि ये पूरी तरीके से अफवाह है और किसी प्रकार से इस दावे में सच्चाई नहीं है। तो आपके पास अगर यहाँ पर कोई आपको आसपास कोई ऐसा शख्स बताता है कि सरकार पति पत्नी दोनों को पैसा देती है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, किसी एक व्यक्ति को ही ये फ़ायदा मिलता है। वहीं पैन आधार कार्ड नहीं लिंक होने पर अब होगा बड़ा नुकसान, सरकार ने दी है बड़ी जानकारी। आपके पास आपका पैन कार्ड बन चुका है, आधार कार्ड है, उसे अभी तक आपने लिंक नहीं करवाया है तो अब सतर्क हो जाएं, बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। जी हाँ, आयकर विभाग की तरफ से बताया जा रहा है कि आपने अपना पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो फटाफट से करवा लें। ये अगर नहीं ऐसा करवाते हैं तो आप अपने खाते से कोई भी वित्तीय लेन देन नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा पैन कार्ड नहीं होगा तो आप पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा किसी को भी पैसा भेज नहीं सकते हैं, ना ही निकाल सकते हैं। तो ये बड़ा नुकसान हो सकता है, आर्थिक नुकसान हो सकता है आपको। साथ ही कई अन्य ज़रूरी वित्तीय काम हैं जिन्हें आप बिना पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक किए नहीं कर सकते हैं। वहीं अगली बड़ी खबर, घरेलू रसोई गैस सिलेंडर होने वाला सस्ता, सीएनजी गैस की कीमतों में भी होगी कमी। जी हाँ, घरेलू गैस सिलेंडर के दामों में गैस कंपनियों की तरफ से बड़ी गिरावट जल्दी की जा सकती है। आपको बता दें, कंपनियों की ओर से बड़ी खबर दी गई है, आठ अप्रैल को एक कटौती की गई है। सीएनजी और पीएनजी के दाम आठ रुपये प्रति किलो तक सीएनजी सस्ती हो सकती है। साथ ही पीएनजी के दामों में पाँच रुपये प्रति यूनिट तक कंपनियां कम करने वाली हैं। तो आपके भी घरों में सीएनजी अगर आप गाड़ियों में डलवाते हैं और पीएनजी गैस का इस्तेमाल खाना बनाने के लिए करते हैं तो घरेलू गैस और साथ ही गाड़ियों में इस्तेमाल होने वाली गैस अब आपको सस्ती पड़ने वाली है। आठ अप्रैल से कंपनियां ये बड़ी कटौती कर चुकी हैं। वहीं अगली अपडेट, व्हाट्सएप चलाने वालों को लगा बड़ा झटका, कंपनी ने 45 लाख लोगों के बंद कर दिए हैं अकाउंट। कहीं आप भी तो नहीं कर रहे हैं ये गलती। दोस्तों, मेटा के स्वामित्व वाली व्हाट्सएप कंपनी की तरफ से बड़ा झटका अपने सभी ग्राहकों को दिया गया है। व्हाट्सएप आप भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो बता दें, कंपनी की तरफ से 45 लाख से ज़्यादा ऐसे फर्जी व्हाट्सएप इस्तेमाल करने वाले अकाउंट्स को निष्क्रिय कर दिया है, बैन कर दिया है। तो आप भी अगर व्हाट्सएप अकाउंट इस्तेमाल कर रहे हैं और उससे आप स्पैमिंग कर रहे हैं, किसी को भी इधर उधर के मैसेज भेजते हैं, तो अब आप भी नए IT नियम के मुताबिक आपका अकाउंट बंद हो सकता है। वहीं देश में आने वाली है कोरोना की नई लहर, वैज्ञानिकों और डॉक्टरों की ओर से दी गई है चेतावनी। आने वाले 20 दिन होने वाले हैं अहम। भारत में दोस्तों कोरोना के केसेस तेजी से बढ़ रहे हैं। बीते 24 घंटे के दौरान देश भर में पाया गया है कि 6000 से ज़्यादा मामले पाए गए हैं, जो कि बहुत ही तेज़ी से बढ़े हैं। अभी पिछले कुछ दिन पहले ही महज 40, 50 या 100 से भी कम मामले आ रहे थे। ये अचानक से ही 6000 से ज़्यादा मामले 24 घंटे के दौरान आने लगे हैं। ऐसे में देश भर के जानकारों के मुताबिक 20 दिनों के भीतर संपूर्ण देश में कोरोना की चौथी लहर यानी एक और नई लहर आ सकती है। तो फिर से सतर्क हो जाएं। कोरोना का X B B one point one six variant तेज़ी से फैल रहा है, इसको लेकर मौतें भी हो सकती हैं तेज़ी से, ऐसी भी खबरें दी जा रही हैं। महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और दिल्ली एनसीआर में काफ़ी ज़्यादा इसका प्रकोप दिख सकता है।